Chapter 7 human environment, settlement, transport and communication, ये चैप्टर करेंगे हम आज। इसको हम दो पार्ट्स में करेंगे। दोनों पार्ट्स आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लेना। और वीडियो को आपने पूरा देखना है, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। बिल्कुल भी वीडियो को बीच में नहीं छोड़ना है, आपने कंप्लीट वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं। We have read in the earlier chapter about environment which consists of both natural and man-made environment. अब हमने पिछले चैप्टर में ये पढ़ा था कि भाई जो इन्वायरमेंट है वो दो तरह से है, भाई दो तरह से कंसिस्ट ऑफ, इसमें एक तो होता है नेचुरल, नेचुरल इन्वायरमेंट और होता है दूसरा होता है मैन मेड इन्वायरमेंट। ठीक है, in this chapter we will study about specific aspect of human environment related to settlement, transportation and communication. इस चैप्टर में हम किसके बारे में पढ़ेंगे, जो ह्यूमन, अ, इन्वायरमेंट, उम, से रिलेटेड चीज़ें हैं, सेटलमेंट, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। ये तीन चीज़ें हैं इस चैप्टर में, सेटलमेंट है, ट्रांसपोर्टेशन है और कम्युनिकेशन है। सेटलमेंट का तो आपको पता है क्या होता है। सेटलमेंट का मतलब होता है कि कहीं पर बस जाना, घर बना लेना, ठीक है, वो सेटलमेंट होता है। और ट्रांसपोर्टेशन में ए, एक जगह से दूसरे स्थान पर जाने के लिए जो चीज़ हम यूज़ करते हैं उसको ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। और कम्युनिकेशन में बातचीत करने के लिए, अपना मैसेज देने के लिए इधर उधर, ठीक है, उसके लिए कम्युनिकेशन का हम यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं सेटलमेंट क्या चीज़ है। ठीक है, सेटलमेंट के बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। सेटलमेंट मीन्स ए क्लस्टर और ग्रुप ऑफ हाउसेज। सेटलमेंट का मतलब है ग्रुप ऑफ हाउस, क्लस्टर कह लो या ग्रुप ऑफ हाउसेज कह लो, कि बहुत सारे घर जब एक जगह पर बनाए जाते हैं या बस्ती बसाई जाती है, सेटलमेंट को आप बस्ती भी कह सकते हैं। जब एक बस्ती बसाई जाती है या एक कॉलोनी बसाई जाती है, बहुत सारे लोग एक जगह पर जब रहते हैं, एक स्थान पर जब रहते हैं, तो उसको क्या कह देंगे हम, सेटलमेंट कह देंगे। ये ग्रुप ऑफ हाउसेज है, इसमें बहुत सारे घर होते हैं। ठीक है, settlement is the primary residence of human society. जो सेटलमेंट है वो ह्यूमन सोसाइटी का, जो हमारी, अ, इंसानों की जो समाज है उसका एक प्राइमरी रेजिडेंस है, यानी कि ये एक प्राइमरी रेजिडेंस यहाँ पे शुरुआत की थी, अ, आदमी ने यहाँ से, अ, इकट्ठे रहने की। ठीक है, in ancient times human beings, uh, led a life of good food gatherer and Moved from one place to another in search of food. In ancient time, पुराने समय में, प्राचीन समय में क्या होता था भाई, जो आदमी था वो एक फूड गैदरर था, यानी कि जो फूड को वो इकट्ठा करता था, भोजन को वो इकट्ठा करता था, रोज़ भोजन को इकट्ठा करके लाता था जंगलों से, कंदमूल वगैरह, फल फ्रूट वगैरह, या फिर इन जानवरों का जो मांस वगैरह शिकार करके लाता था। And move from one place to another in search of food, और एक जगह से दूसरे स्थान पर घूमता रहता था वो खाने की खोज में। They did not have a permanent settlement and hence lived a nomadic life. उसका कोई भी परमानेंट सेटलमेंट नहीं था, यानी कि परमानेंट कोई भी उसकी बसावट नहीं थी, कोई भी बस्ती नहीं थी उसके परमानेंट, वो घूमता रहता था इधर उधर। And hence lived a nomadic life. Nomadic life का मतलब है जो घुमंतु, जो लोग घूमते रहते हैं, यानी कि एक जगह पर नहीं रहते, उसको बोलते हैं नोमैडिक लाइफ, यानी कि वो घुमंतु मतलब वो घूमता रहता था एक स्थान से दूसरे स्थान पर। They were completely dependent on the environment to satisfy their basic need of food, shelter and clothing. और वो जो आदमी था वो बिल्कुल ही इन्वायरमेंट के ऊपर क्या था, डिपेंड था आ, अपनी ज़रूरतें पूरे करने के लिए, जैसे कि फूड हो गया, शेल्टर हो गया, छुपने की जगह या रहने की जगह, और क्लोथिंग, कपड़े, ठीक है, इन सब बातों के लिए वो इन्वायरमेंट पे डिपेंड था। दस देयर सेटलमेंट वर टेम्परेरी, इसलिए जो उसकी सेटलमेंट थी, जो उसकी बसावट थी, वो टेम्परेरी थी, वो एक जगह पर नहीं रहता था टिक के, ठीक है। आगे है in the post stone age, जब पोस्ट स्टोन एज I, यानी कि जब आदमी ने थोड़ी सी तरक्की की, जब पोस्ट स्टोन एज से जब वो आगे गया, पोस्ट स्टोन स्टेज में आया, तो human being learn the art of agriculture and farming. तो जो ह्यूमन बीइंग ने, आदमियों ने एग्रीकल्चर और फार्मिंग सीख ली, खेती बाड़ी और ठीक है, वो खेती करने लगा। Gradually the concept of settled life came into being, और इस तरह से धीरे धीरे वो क्या हो गया भाई, एक सेटल लाइफ की तरफ चलने लगा, यानी कि उसके जीवन में एक सेटल लाइफ आ गई, वो एक जगह पर रहने लगा। The shelters were built near the areas where land could be cultivated for uh, temporary stay. The settlement were made with the help of branches of trees and were covered with trees. अब जो शेल्टर है, यानी कि जो जहाँ पे वो छुपता था या जहाँ पे वो रहता था, ठीक है, रहने की जगह जो उसकी थी वो कहाँ पे बनाई जाती थी, near the area where land could be cultivated, जहाँ पे लैंड could be cultivated, यहाँ जहाँ पे ज़मीन पर खेती की जा सकती थी, ठीक है। और the settlement were made with the help of branches, और जो सेटलमेंट बनाई जाती थी, जो बस्ती वगैरह बसाई जाती थी रहने के लिए, वो किसकी हेल्प से बनती थी? ब्रांचेज ऑफ ट्री, यानी कि पेड़ की टहनियों की सहायता से बनाते थे और उसको पत्तियों से कवर कर देते थे, ढक देते थे, मतलब झोपड़ी नुमा सी बनाते थे, जैसे ये पिक्चर दिखा रखी है, ठीक है। इस तरह की सेटलमेंट पहले बनाई जाती थी। After the stone age, stone age के बाद क्या हुआ? सेटलमेंट वर ऑक्यूपाइड सीजनली। अब सेटलमेंट क्या करने होने शुरू कर दी भाई, अब सीजन के हिसाब से सेटलमेंट बनानी शुरू कर दी भाई, इस सीजन में यहाँ पे रहेंगे, इस सीजन में यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। Now human being started changing their settlement with the change of season. अब जो ह्यूमन बीइंग है, आदमी अपनी सेटलमेंट को बदलने लगा, अपनी बसावट को बदलने लगा सीजन के हिसाब से, ठीक है। In those area where climate condition were suitable, the number of settlement were more and clustered. और जिस एरिया में जो क्लाइमेट है, जो मौसम है की कंडीशन अच्छी होती थी, सुटेबल होती थी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग बसने लगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा ग्रुप में लोग वहाँ पर बसने लगे, वहाँ पे बस्तियाँ बसने लगी। द डिस्कवरीज आगे है, the discoveries of fire, iron and wheel were being step, big step toward civilization. और जब आग की खोज हुई, लोहे की खोज हुई और पहिए की खोज हुई, तो ये एक बहुत बड़ा कदम था, ठीक है, सभ्यता, मतलब सब नई सभ्यता बनाने के लिए एक बहुत बड़ा एक कदम था, ठीक है। यानी कि आदमी की जो सभ्यता विकसित हो गई किससे? फायर, आयरन और व्हील की खोज के बाद। The tools became more sophisticated and farmers started cultivating crops near the river bank like Nile और इंडस वैली। अब जो, जो टूल थे वो बहुत ही आधुनिक हो गए, यानी कि उस, उनके हिसाब से क्या हो गया, अब नए औजार आ गए। अब नए औजार आ गए तो क्या हुआ भाई, फार्मर स्टार्टेड कल्टीवेटिंग क्रॉप, जो किसानों ने फसलें उगानी शुरू कर दी। कहाँ पर अधिकतर जहाँ फसलें कहाँ पे लगाई जाती थी, रिवर बैंक, नदियों के किनारों पे। जैसे कि एग्जांपल दिया इसने, नाइल नदी के किनारे पे, इंडस वैली यानी कि सिंधु नदी के किनारे पे, या इंडस वैली जो सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र था, वहाँ पर किसानों ने क्या करना शुरू कर दिया, आदमी ने फसलें लगानी शुरू कर दी। With the passage of time human beings learn new ways of farming. और जैसे जैसे समय बीतता गया, जो ह्यूमन बींग्स ने, आदमी ने नई तरह की, मतलब जो learn way new ways of farming, नई तरह की खेती करनी शुरू कर दी, वो सीखता चला गया। कहने का मतलब है now they started living a settled life as crop required constant care throughout the cropping period. अब उसने they started, अब उसने एक सेटल्ड लाइफ, अब वो एक जगह पर रहना उसने शुरू कर दिया, क्योंकि जो क्रॉप्स होती थी उसको देखभाल की ज़रूरत पड़ती थी, ठीक है, कांस्टेंट केयर क्रॉप्स को, फसलों को देखभाल की ज़रूरत पड़ती थी सारा साल, इसलिए उसने एक जगह पर रहना अब शुरू कर दिया। They were not required to wander in search of Food and could afford to settle down at one place. अब उसको वही खाने के लिए घूमना नहीं पड़ता था और वो एक ही जगह पर वो सेटल हो गया, ठीक है, एक ही जगह पर, इसलिए वो एक ही जगह पर क्या हो गया, वही सेटल हो गया। अब उसको खाने के लिए घूमना नहीं पड़ता था। Hence, building of permanent shelters, uh, domestication of animal and use of cloth made of fiber uh, become a part of human life. अब क्या हो गया भाई, उसने बिल्डिंग बनानी शुरू कर दी रहने के लिए, permanent building, domestication of animals, पशु पालने शुरू कर दिए, जानवर पालने शुरू कर दिए, यूज़ ऑफ क्लॉथ, कपड़ों का यूज़ करना शुरू कर दिया जो फाइबर से बनते थे, यानी कि कपास वगैरह से बनते थे, ठीक है। Become a part of human life, ये सब चीज़ें जो आदमी की ज़िंदगी का एक पार्ट बन गई। बिल्डिंग बनाकर रहना, पशु पालना और कपड़े पहनना, कपड़े बनाना किसके, फाइबर के, यानी कि कॉटन वगैरह के। With the advancement of science and technology, the human beings have been able to modify their natural environment as per their needs. जैसे जैसे टेक्नो साइंस और टेक्नोलॉजी बढ़ी, human beings have been able to modify their natural environment as their needs. जो ह्यूमन बींग्स है, आदमियों ने क्या करना शुरू कर दिया, इन्वायरमेंट को अपने हिसाब से, मतलब एक तरह से मॉडिफाई करना शुरू कर दिया, अपनी सहूलियत से इन्वायरमेंट को चलाना शुरू कर दिया। आप ऐसे कह सकते हैं कि जहाँ पे उसकी मर्जी होती थी वहाँ पे खेती कर लेता था, अपने हिसाब से उसने करना शुरू कर दिया जैसे जैसे एडवांसमेंट ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी बढ़ी। Now the settlement protect the human beings from harsh temperature, chilly chilly winds, rough terrain and also give them privacy. जो अब सेटलमेंट थी, settlement protect the human being, अब उस जो उसकी बसावट थी या बस्तियाँ थी, उसने आदमी को अब प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया। कैसे, किस किस से, किस किस से प्रोटेक्ट करना, जब वो एक एक जगह पर बस गया तो हार्श टेम्परेचर, जो ख़तरनाक जो टेम्परेचर था उससे वो बच गया, चिली विंड्स, हवा, ठंडी हवाओं से बच गया वो, रफ टेरन, उबड़ खाबड़ जो ज़मीन वगैरह होती है उससे बच गया, and also give them privacy, और सेटलमेंट ने उसको प्राइवेसी भी दी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों सेटलमेंट्स का उसको फ़ायदा हुआ आदमी को। With the expansion of agriculture activities, domestication of animals, mining and a industrialization, the natural environment has been adversely affected. With the expansion of, जैसे जैसे क्या बड़ी चीज़, एग्रीकल्चर खेती बाड़ी की एक्टिविटी बढ़ी, जानवरों का पालना बढ़ा, जब जानवरों को ज़्यादा पालने लग गया, माइनिंग यानी कि खान वगैरह खोदने लगा जब वो लोहे की, कोयले की, ठीक है, और इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, फैक्ट्रियाँ वगैरह बनने लगी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, नेचुरल इन्वायरमेंट था ना जो हमारा, वो क्या हो गया, हैज़ बीन एडवर एडवर्सली अफेक्टेड। जो हमारा नेचुरल इन्वायरमेंट था, जो प्राकृतिक इन्वायरमेंट था, वो क्या होने लग गया, उस पर बुरा प्रभाव पड़ना शुरू हो गया। The growth of towns and cities as well as industrialization have shrunk the green belt area.
जैसे जैसे टाउन और सिटीज़ बसने लगी, ठीक है, बढ़ने लगी, वैसे और इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ने लगी, फैक्ट्रियाँ वगैरह ज़्यादा लगने लगी, have shrunk the green belt area, उसने ग्रीन बेल्ट एरिया को क्या कर दिया भाई, कम कर दिया। ग्रीन बेल्ट एरिया का मतलब है उसने जंगलों को कम कर दिया, आदमी जंगलों को साफ़ करता चला गया और जैसे जैसे तरक्की गई जंगल कम होते चले गए, ग्रीन बेल्ट एरिया कम होता चला गया। Pollution as well as defective method of plowing have resulted in ecological imbalance, uh, uh, which is a matter of great concern to all of us. और पोल्यूशन और प्रदूषण हो गया, इससे पोल्यूशन हो गया, और दूसरी तरफ जो उसके डिफेक्टिव मेथड थे, गलत तरीके थे खेती बाड़ी करने के, उससे जो इकोलॉजिकल बैलेंस था, यानी कि जो हमारा इन्वायरमेंट था, उस वो ख़राब हो गया। इन्वायरमेंट का जो बैलेंस था, इकोलॉजिकल बैलेंस, वो ख़राब हो गया, और जो हमारे लिए क्या है, एक चिंता का, हम सब के लिए एक चिंता का विषय है। आगे है factor responsible for permanent settlement. Permanent settlement के लिए कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है उसके बारे में पढ़ेंगे। अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, जब वाटर होगा, if we go through the history, most of the civilization develop near river valley, the Indus valley civilization. अगर हम हिस्ट्री को देखें, पुराने समय को देखें, तो मोस्ट ऑफ द जितनी भी सभ्यताएँ हैं, जितनी भी बसावट हुई है पूरी दुनिया में, वो नदियों के किनारे भी हुई है, नदियों की वैलीज में हुई है, रिवर वैलीज में हुई है। For example Indus valley civilization, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा पहले। Even today water is an important resource for the growth of villages and town. और आज भी पानी एक मेन रिसोर्स है गांव और टाउन्स की ग्रोथ के लिए, ठीक है। विलेज और टाउन वहीं पर ही ज़्यादा, मतलब वहीं पर ही ज़्यादा लोग बसेंगे जहाँ पर क्या होगा, पानी होगा। In desert area as well the houses are clustered around the source of water. और डेजर्ट एरिया होता है, जो रेगिस्तानी एरिया होता है, वहाँ पे भी हाउस वहीं पर ही बस, जो हाउसेस के जो ग्रुप हैं वो वहीं पर ही होते हैं जहाँ पे सोर्स ऑफ वाटर होता है, जहाँ पर पानी मिलता है। This source may be as a well, a pond and an oasis. और ये चीज़ क्या हो सकती है, एक कुआं हो सकती है, पानी का सोर्स, एक तालाब हो सकता है और एक ओएसिस हो सकती है। ओएसिस का मतलब होता है जो रेगिस्तान के बीच में कहीं पर पानी मिल जाता है उसको ओएसिस बोलते हैं। The settlement that grow around a source of water are known as wet point settlement. और ऐसी सेटलमेंट, ऐसी बसावट, ऐसी बस्तियाँ जो सोर्स ऑफ वाटर, पानी के सोर्स के आसपास बसती हैं, उनको हम वेट पॉइंट सेटलमेंट्स बोलते हैं।
पहला तो फीचर ये हो गया जिस पे सेटलमेंट डिपेंड करती है पानी। दूसरा आ गया रिलीफ फीचर्स। रिलीफ फीचर्स क्या होते हैं? They play an important role in the development of a settlement. ये भी रिलीफ फीचर भी इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं सेटलमेंट के लिए। Plains are favourable location for the establishment of settlement. जो प्लेन्स होते हैं, मैदान होते हैं, वो सबसे अच्छे होते हैं सेटलमेंट के लिए, बसने के लिए। It is easy to have a good transport network here which makes it possible for the people to move easily from one place to another. और इस, इसमें क्या होता है भाई, जो प्लेन्स में इजी होता है, have a good transport network, यहाँ पे मतलब एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाने के लिए सामान आसानी होती है और पीपल एक जगह से दूसरे जगह पर आसानी से चले जाते हैं क्योंकि ये मैदानी इलाका है। In many towns and cities have in India many towns and city have developed in northern plain. और जो इंडिया में जो उत्तर भारत में, उत्तर भारत का जो मैदान है वहाँ पर बहुत सारे टाउन और सिटीज़ डेवलप हुई हैं, विकसित हुई हैं। उसका कारण यही है कि जो नॉर्दर्न प्लेन है, उत्तरी भारत का जो मैदानी इलाका है, वहाँ वो क्या था, एक मैदान था, इसलिए वहाँ पे लोग ज़्यादा बस गए। In these area settlement are more compact. और इन एरिया पे जो सेटलमेंट है वो बहुत ज़्यादा घनी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लोग बस गए। On the other hand a highland area, और दूसरी तरफ जो हाईलैंड एरिया था, ऊँची जगहें थी, जो पहाड़ वगैरह, पठार वगैरह, where the nature of land restrict easy movement, the population is less. जहाँ पर जो नेचर की वजह से, जैसे पहाड़ों में लोग बहुत कम बसते हैं, इसका कारण यही है कि आदमी वहाँ पे आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर नहीं जा सकता, मूवमेंट आसानी से नहीं होती, इसलिए वहाँ की पॉपुलेशन क्या है, लेस है, कम है। It result in a few and dispersed settlement. और इसके कारण या मतलब वहाँ की जो हाईलैंड एरिया के कारण, ऊँची जगह के कारण वहाँ पर डिस्पर्ट, वहाँ पे फ्यू कुछ ही लोग बसते हैं, या फिर उसको कह सकते हैं डिस्पर्ट सेटलमेंट, यानी कि वहाँ पे जो लोग हैं वो दूर दूर बसते हैं, घर दूर दूर होते हैं, ठीक है। तो रिलीफ फीचर का मतलब यही होता है, रिलीफ फीचर का मतलब ये होता है कि भाई वो जगह कैसी है, ठीक है, मैदानी इलाका है, पहाड़ी इलाका है, प्लेटो है, ठीक है, उबड़ खाबड़ इलाका है, इसी को हम रिलीफ फीचर बोलते हैं। तो रिलीफ फीचर पे भी ये डिपेंड करती है। उसके बाद आ गया स्पेशल साइट्स। कुछ स्पेशल साइट्स भी होती है, कुछ स्पेशल जगह भी होती है जहाँ पे लोग बस जाते हैं। Some sites are chosen for the settlement because of their natural beauty. कुछ साइट्स, कुछ जगह ऐसी भी होती है जिसको लोग वहाँ पे प्राकृतिक सुंदरता, बहुत ही सुंदर जगह होती है, इसलिए वहाँ पर बस जाते हैं। These are called tourism based town, और इनको टूरिज्म बेस्ड टाउन भी कहते हैं, यानी कि लोग यहाँ पर घूमने फिरने आते हैं ऐसी जगहों पे। They provide Employment to many people और ये ये ऐसी ऐसी जो जगह होती है नेचुरल ब्यूटी जहाँ पे ज़्यादा होती है, वहाँ से लोगों को फिर काम भी मिलता है एम्प्लॉयमेंट भी मिलता है। In India Srinagar, Goa, Shimla, Nainital, Ooty etcetera are some of the of such sites. और इंडिया में भी हम कह सकते हैं कुछ ऐसी साइट्स हैं जहाँ पे लोग घूमने फिरने जाते हैं, टूरिज़्म बेस्ड टाउन है वो, जैसे कि श्रीनगर, गोवा, शिमला, नैनीताल, ऊटी एटसेट्रा। आप भी इनमें से कहीं पर ज़रूर घूमने गए होंगे या फिर घूमने का प्लान बना रहे होंगे। ये सारी जो हमारे जो टाउन्स हैं, सिटीज़ हैं, ये क्या है, टूरिज़्म बेस्ड टाउन है, ठीक है। All the factor you just read are related to one another. जितने भी आपने अभी फैक्टर पढ़े हैं वो एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ये तीनों फैक्टर वाटर और रिलीफ फीचर्स और special sites. When we are looking at land as a determining factor for a settlement, water can not be ignored. और जब हम किसी जगह को चुनते हैं, ठीक है, बसने के लिए किसी ज़मीन को, लैंड को चुनते हैं बसने के लिए, तो वाटर को हम इग्नोर नहीं कर सकते। पानी के बगैर वहाँ पर बसावटें नहीं हो सकती, ये तो सभी को पता है। Similarly the culture, the social setup and the other environment aspect are also important factor. और इसी तरह वहाँ की जो संस्कृति है, सोशल सेटअप है, वहाँ का समाज कैसा है, और दूसरी इन्वायरमेंट जो चीज़ें हैं, इन्वायरमेंटल से संबंधित जो चीज़ें हैं, वो भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हैं बसने के लिए, सेटलमेंट के लिए।